मैं CS Gaurav Saeed from Shapers Education और आज का topic है that is very important implied condition and implied warranties इसको हम detail में with example जो है आज के lecture में समझने वाले हैं तो देखे आपके सामने जो है वो notes आज चुके हैं तो अब हम समझते हैं important topic that is express and implied condition तो देखो express से इसके नाम से हमें पता चल जाना चाहिए express that is expressly written on the contract जब हम contract of sale कर रहे हैं तो contract में already लिखा हुआ होता है express किया होता है कि यह यह सारी condition जो है वो इस contract को applicable होगी तो देखे आपको क्या लिखा हुआ है express condition are those which are agreed upon दो parties के पीच में जब contract of sale हो रहा है तो वो agree करते हैं आपस में कि यह यह सारी conditions जो है वो पूरी होनी चाहिए जैसे कि आपने देखा यह terms and conditions जो की contract के नीचे सारी लिखी हुई होती है तो जो contract में written express जो की होती है conditions agreed करते हैं दोनों party तो वो होते ही express condition and this is very important इसको हम समझेंगे implied condition implied conditions ऐसी condition जो है जो की implied है यहाँ पर किसी party इसको contract में लिखना नहीं होता है implied है law के लिए कि अगर हम contract of sale दो party कर रहे हैं तो यह impliedly applicable होगा इसके लिए अलग से contract में उसको express करने की ज़रूरत नहीं है तो अब हम देखेंगे implied condition के कौन-कौन सी implied conditions जो है वो होगी जहाँ पर उसको express हमें contract में नहीं करना पड़ेगा तो देखें आपको implied condition जो है वो बहुत अलग-अलग type की condition हमें यहाँ पर classification जो है वो दे रखा है implied condition का तो सबसे पहला हम पढ़ते हैं condition as to title और ownership तो जो भी मैं contract of sale कर रहा हूँ तो वो implied condition है कि जो भी seller मुझे goods बेच रहा है उसका title जो है वो बिलकुल भी defective नहीं है means वो चोरी का नहीं है या ऐसा कोई भी title defective नहीं है जब goods जो है वो बेच रहा है तो उसका title एकदम good है और जब मैं उसे खरीदूंगा तो उसकी ownership जो है वो मेरे पास ही रहेगी वो मेरा goods रहेगा तो ये implied condition है कि condition जो है जो भी seller has the right to sell the goods तो seller के पास पूरा right है कि वो goods को sell करेगा when seller has the title और ownership ठेक है जब seller के पास title और ownership गोट्स की होती है तो ही वो goods जो है वो किसी दूसरी party को बेच सकता है means goods जो है वो चोरी का नहीं होना चाहिए देखे आपको if the seller is selling the goods which are stolen ठेक है अगर चोरी किया हुआ कोई person जो है वो किसी और को goods भेच रहा है तो यहाँ पर उसका title जो है वो good नहीं है तो अब हम इसको example के through समझेंगे कि अगर ऐसा होता है अगर goods जो है वो चोरी का है तो क्य हो सकता है तो यहाँ पर देखे एकी बात हो रही है ए ने जो है वो purchase किया है एक ट्रैक्टर B से ठेक है ए ने जो है वो purchase किया है ट्रैक्टर B से बड़ B के पास कोई title नहीं है after two months the true owner spotted the tractor यहाँ पर इसका मतलब यह है कि B ने जो है वो किसी से store चोरी कर लिया होगा अब जब जो है रस्ते पे मान लो के रस्ते पे वो ट्रैक्टर जो है वो चला रहा था और उसके true owner ने रस्ते में इसका ट्रैक्टर जो है वो देख लिया तो अब देखते हैं यहाँ पर क्या होगा जैसे ही उसने देखा तो C ने डिमांड किया कि ये मेरा ट्रैक्टर है और आपको मुझे देना ही पड़ेगा ठेक है यहां तक स्टोरी अब देखते हैं क्या हुआ अब सीधी सी बात है अ को जो है भले ही उसने पी से खरीदा है लेकिन एस पर लॉग उससे एको जो है वो सी को ट्रैक्टर देना ही पड़ेगा बिकॉस उसका ट्रू ओर्नर जो है वो है सी अब हम एका देखते हैं एक ही पोजिशन क्या होगी एक ही पोजिशन जो यह होगी कि उसे tractor तो C को देना पड़ेगा लेकिन वो जो pair करेगा जो भी expenses जो है या कुछ भी sue जो है वो B को करेगा ठीक है तो A को tractor तो C को देना पड़ेगा लेकिन वो B को sue कर सकता है अगर मैं description के थूँ कोई goods जो है वो खरीद रहा हूँ के सारी ऐसी होनी चाहिए इसमें ऐसा होना चाहिए इसमें ऐसी border होनी चाहिए तो जो goods मैंने describe किये description का मतलब क्या हो गया describe करना तो जो goods मैंने describe किये है उसे description का goods जो है वो होना चाहिए अगर goods ऐसा नहीं है तो जो party जो है वो sue कर सकती है जिससे उसने खरीद आए तो देखे आपको क्या दे रखा है if the goods are being sold through description तो जो भी description है जो describe किया है वैसा ही goods जो होना चाहिए example के दूप समझते हैं जब राम ने एक किसी से new car purchase करी यहाँ पर important क्या है new car ठीक है तो जब वो car खरीद रहा है which he thinks to be new from the baby ने उससे car खरीदी और उसको लग रहा है कि यह new car है उसने बोला कि मुझे एक्दम नई car चाहिए and the car is not new B ने क्या किया B ने second hand car जो है वो बेज दी यहाँ पर A ने describe किया है कि new car ही होनी चाहिए बट B ने क्या किया उससे second hand car जो है वो बेज दी तो यहाँ पर CDC बात है कि राम जो है वो reject कर देगा because description के हिसाब से वो नहीं था next हम देखते हैं sale by sample sale by sample का मतलब होता है कि जो भी मैंने sample के through goods को order किया है मैं थोड़ा सा sample देख लूँगा और उस sample के हिसाब से अगर मैं bulk order करवा रहा हूँ तो जो sample में मैंने जो goods देखे थे उसी हिसाब से पूरा bulk जो मैंने order करवाया है वो match होना चाहिए sample के साथ अगर वो match नहीं होता है तो मैं goods जो हो वो reject कर सकता हूँ तो देखे आपको क्या लिखावा है in the contract of sale by sample implied condition होती है कि जो bulk quantity मैंने sample के basis पर order करी थी वो bulk quantity भी match करनी चाहिए और buyer जो है उसको reasonable opportunity मिलने चाहिए जब buyer खरीद रहा है तो उसे sample तो देख लिया sample के साथ साथ उसके पास opportunity है कि वो bulk को भी check करे और match करे और फिर order करवाया है तो shoes जो है यहाँ पर वो बेच रही है और वो client को कैसे बेचती है कि हमारे shoes का sole जो है वो बहुत ही अच्छी quality का है a special kind of sole by sample sale for the french army वो एक sample दिखाती है और sample के थूज जो है वो अपने shoes जो है वो बेचती है लेटर तो हमने क्या किया client ने क्या क्या इस sample के फूरे bulk quantity जो है वो order कर दी लेकिन जब bulk quantity लेटर when the bulk was delivered it was found that they were not made from the same sole same sole से वो बने वही नहीं थे आपने sample में तो अच्छी quality दिखा दी लेकिन जब आप दूसरा bulk order कर रहे हो उसी sample के थू हमने तो वो जो है दूसरी quality के होगे तो यहाँ पर simple सी बात है कि यहाँ पर buyer जो है वो पूरा refund जो है वो ले सकता है even price का भी और अगर उसे इस contract से damages भी हुए है तो वो damages भी ले सकता है next हम देखते हैं next है sale by sample as well as description very easy sample और description के थूँ अगर मैंने कोई goods को order किया है और वो order जो है मेरे sample और description से match नहीं करता है तो goods को मैं पूरी तरीके से reject कर सकता हूँ और party को sue कर सकता हूँ next हम देखते है condition as to quality और fitness means यहाँ पर एक implied condition है कि जो भी goods खरीद रहे हैं वो पूरी तरीके से अच्छी quality का होना चाहिए और fit होना चाहिए जैसे कि हम यहाँ पर समझते है देखो there is no implied condition and warranty in the law regarding the product quality and the fitness but यहाँ पर एक implied है कि product should be suitable for the purpose mentioned जो मैंने purpose जो है वो mention किया है वो होना चाहिए यह हमने पहले भी example के तुरू समझा हुआ है कि अगर मैं medicines की डुकान पर जाता हूँ और मैं describe करता हूँ कि मुझे headache की दवाई चाहिए medicine चाहिए और मैं पूरी तरीके से उस medical pharmacist पर dependent हूँ कि हाँ वो मुझे सही देगा अपने skills और judgment में तो यहाँ पर देखिए a buyer is relying on the seller skills and judgment मैंने medicine खरीगी तो मुझे पूरा trust है उस chemist पर के वो मुझे headache की दवाई ही देगा next has informed him or her regarding the purpose of the product मैंने chemist को बता दिया है मेरा purpose के मुझे headache हो रहा है तो उसके relief के लिए मुझे चाहिए तो यहाँ पर मैंने purpose भी बता दिया है और seller जो है उसका business ही यही है कि उसे पूरी knowledge है जो मैंने describe किया है तब जो है अगर match नहीं होता है तो हम goods जो है वो reject कर सकते हैं even case भी कर सकते हैं तो देखें example में क्या लिखा हुआ है यह जो है उसने 32 ठीक है false जो teeth का जो set होता है ठीक है 32 जो है वो जो है वो bought की किसे बी से जो की एक 10 किसा अब जब वो false teeth जो है वो set आया वो a जो है उसके यहाँ पर fit हुआ ही नहीं जैसे मैंने description दिया था वो set ही नहीं हुआ तो a ने क्या कि a के पास पूरा right है कि वो reject करेगा और even price का refund जो है वो लेगा it was held that a was entitled to do so as because only purpose क्या था for which he wanted उसको set चाहिए था और वो ही main purpose जो है वो set ही नहीं हो रहे है तो उसकी वज़े से हम जो है वो पूरी करेके से few भी कर सकते हैं and refund भी ले सकते हैं next हम देखते हैं condition as to mercantibility तो सबसे पहले तो हम mercantibility का मतलब समझते हैं ऐसे goods जो की बेचने लायक होने चाहिए अगर मैंने किसी wholesaler से खरीदा है retailer में तो वो retailer जो है आगे उसको clients को या customers को बेच पाए तो वो चीज होती है mercantibility जो की fit for sale हो तो यहाँ पर देखे यही ची लिखी हुए कोई भी defect नहीं होना चाहिए और अगर buyer chance goods में defect होता है तो यहाँ पर जो buyer जो है उसके पास पूरा right है के वो उसे reject कर जैसे कि हमने पहले example देखा था goods cold drinks जो है और chocolate जो है अगर cold drinks जो है उसकी bottle के ढखकन और वो सब खुले हुए है अगर chocolates बंगवाए है उसके wrapper जो है वो खुले हुए है तो वो बिल्कुल भी mercantible quality के नहीं है और इसलिए because वो mercantible quality के नहीं है मैं आप यह उसको बेच नहीं सकता और अगर ऐसा केस होता है तो मेरे पास पूरा right है कि मैं goods को reject कर दो next हम देखते हैं condition as to wholesomeness wholesomeness का मतलब होता है कि वो हमारी body के लिए एकदम fit होना चाहिए हम अगर कोई चीज consume कर रहें देखों यहाँ पर क्या लिखाव है in case of eatables और provisions और foodstuff generally यहाँ पर condition of wholesomeness लगती है यहाँ पर apply होती है condition है कि वो goods पूरी तरीके से fit होना चाहिए अगर उसे हम consume कर रहे हैं तो हमारी health को कोई भी नुकसान नहीं होना चाहिए अगर हम उस goods को consume कर रहे हैं और consumption से अगर हम जो है हमारी body जो है उसकर impact आ जाता है तो मेरे पास पूरा right है कि मैं पूरे goods को reject करूँ और उसको स्यू करूँ for the damages तो देखिए आपको दे रखा है A supplied F with the milk तो A ने जो है वो F को milk भेजा बट milk जो था उसकी quality पूरी तरीके से खराब थी because milk contain the typhoid germs उसके अंदर germs है और जब F की wife ने जब उस milk को consume किया तो because वो germs stifled germs से था तो उसकी वज़े से वो infect हुई और वो मर गई ठीक है held that there was a breach of condition as to fitness तो CDC बात है अगर कोई goods को consume करने से किसे की death हो जाती है तो A जो है वो पूरी तरीके से liable है damages के लिए and heavy damages because यहाँ पर तो death की बात हो रही है तो बहुत heavy damages जो है वो लग सकते है तो यहाँ पर हमने सारे topics जो है वो पढ़े implied conditions के ठीक है तो सबसे पहला title होना चाहिए नेक्स हमने देखा description के हिसाफ से जो मैंने describe किया है उसे साफ से goods होने चाहिए नेक्स जो मैंने sample दिया है उसे साफ से bulk quantity होनी चाहिए अगर मैंने sample और description के हिसाफ से goods अगर लिये है तो वो पूरी तरीके से bulk quantity match होनी चाहिए और goods जो है जो मैंने लिये है वो quality wise होने चाहिए next हम देखते है condition as to bullsomeness means goods अगर eatables या कुछ भी है वो पूरी तरीके से pure होने चाहिए अगर वो contaminated है और अगर buy chance sell पर impact पड़ता है तो हम sue कर सकते है next condition as to merchantability means goods जो भी हम खरीद रहे हैं वो fit to use होना चाहिए और आगे हम उसे बेच पाएं तो ये सारी जो है वो implied condition है जहां पर हमें उसको contract में express नहीं करना पड़ता है जैसे ही हमने goods खरीदे हैं तो वो impliedly है कि ये सारी चीज़े जो है वो वो नहीं चाहिए अगर नहीं है तो हम damages भी claim कर सकते हैं हमारे पास पूरा right है कि हम goods को reject कर लें और हम party को sue भी कर सकते हैं I hope आपको implied condition जो है वो अच्छे से clear हो गई हो कर सकते हैं